सेतु बंधासन सेतु बंध का अर्थ है पुल बनाना इस आसन में आपके शरीर की स्थिती एक पुल की तरह होती है इस आसन को चतुषपदासन भी कहा जाता है सबसे पहले आप अपने पेरों के बीच आराम दायक अंतर बनाते हुए अपनी पीच के बल लेड जाए अपनी दोनों हत्हलियों को जमिन पर इस प्रकार रखें कि उनका मुख आस्मान की तरफ हो इस आसन को शवासन कहा जाता है अब अपने दोनों पेरों को जोडए फिर अपने पेरों को मोड कर अपने कूलों के पास ले आए फिर अपने दोनों टकनों यानि एंकल्स को अपनी हाथों से मजबूती से पकड़ें अब धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए अपने कूलों को जितना हो सके उतना उपर उठाएं जिससे आपका शरीर एक सेतु यानि पुल का आकार ले ले सुनिश्चित करें कि आपका सर और कंधे जमीन पर हो और आपके घुटने और पैर एक ही सीध में हो इस अंतिम मुद्रा में अगर आप चाहें तो अपने हाथों से अपनी कमर को सहारा दे सकते हैं इस थिती में सामान्य रूप से सांस लें और छोड़ें और दस से तीस सेकेंड तक रहें ये आशन पीट के निचले हिस्से की मांसपेशियों को मजबूती प्रदान करता है ये आपके पेट की अंदरूनी अंगों में खिंचाव लाकर पाचन क्रिया में सुधार लाता है और आपको कब्ज से मुक्ति दिलाता है सेतु बंधासन रिदे संबंधिकारियों में सुधार लाता है यदि आपको अलसर और हर्निया जीसी विमारिया हैं तो ये आसन ना करें। गर्भुफती महिलाओं को ये आसन सावधानी से और परियविक्षन के तहब करना चाहिए। 10 से 30 सेकेंड तक सेतु बंधासन में रहने के बाद सांस छोड़ते हुए धीरे धीरे अपने कूलों को वापस जमीन पर लाएं और अपने टकनों को छोड़ते हुए पुनशवासन की मुद्रा में आ जाएं और विश्राम करें। नियमित रूप से सेतु बंधासन करने से आपको अवसाद यानि डिप्रेशन और व्यग्रता यानि एंग्जाइटी से मुक्ती मिलती है।